इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपको इस तरीके से दिखाई देता है मतलब WhatsApp पर आपको कोई कॉल करता है तो हमारी जो है कोल रिसीव नहीं हो पाती अभी फिलाल हमारे पास कोल रिसीव हो गई है ठीक है लोकिश क्रीन है और इसक्रेंशोट हमारा लिया भुनाई टो इस तरिके से हमारी लोकी स्क्रीन पर बंद कर देते हैं 休ler Agency अब कम भी होई आप मिलाता है आप गारे और बसे आप को थालोगी स्क्रीन पर अइंटरफेस दिखाई लिखाई दे जा ठिकैं तो यह रहता है हमारा जो है लोकिश्किन पर लेकिन अगर कोई कोल मिलाता है और हमारा लोकिश्किन लगवा होता है तो WhatsApp की किसी-किसी के फोन में शो ही नहीं करती है तो सिचुएसन में क्या करना पड़ेगा जिससे के हमारी यह Android फोन में शो हो जाए तो द्यान से वीडियो को देखिए गार सब से पहले आपको WhatsApp यहां पर यहां पर इसे फोल ब्रैस करना है इसके एप इंफो पर जाना है एप इंफो पर जाने के बाद आपको करना क्या है के यहाँ पर जो है आपको WhatsApp पर यहाँ पर सबते पहले आपको Notifications पर जाना है और Allow Lock Screen Notification इसको Start करना है बाकी सब को यहाँ पर Start करिएगme सबसे उपर वाली को कर जोरूर ठीक है ये स्टेप रहता आपका और यहां पर कोल्लिंग की सारी notification आपको लाओ कर देनी है ठीक है कि वाल नोटिफिकेशन ऑणो करना है उसके बाद यहां पर अदानके से जाने के बाद अधारूटिफिकेशन पर जाना है अदर परमिशन पर सोरी और यहां पर आपको शो लोगी स्क्रीन इस वाली परमिशन को डिने नहीं करना है अलावी रहने देना है और इस वाली को भी आपको अलावी रहने देना है ठीके और इस वाली को भी आपको अलावी रहने देना है तीनों को अलावी रहने देना है उस इस पर जाना है और यहाँ पर आपको other permissions दिखाई देंगी यहाँ पर check कर लीजेगा side में जाकर कि यहाँ पर जो है आपको logist screen में पहले तो बंद नहीं है हमने start कर दी पर display pop up windows वाली को भी whatsapp से start कर दीजेगा बस इतना आपको करना है अगर हो तो बाकि आप यहाँ पर कुछ मत करिए phone को बंद करके को लिए और आपको कोई दिकत देखने के लिए फिन नहीं मिलेगी तो यह process रहता है बस इसका अगर वीडियो अच्छी लेगी हो तो like कर दीजेगा और channel को subscribe भी कर दीजेगा